दोस्तों, स्वागत है आपका Dr. Ajay Verma YouTube channel पर। आज इस वीडियो में एक ऐसी टैबलेट के बारे में बात करेंगे जो कि व्यक्ति की शराब की लत को छोड़ने या फिर किसी की शराब की लत को छुड़वाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। मान के चलिए अगर आप खुद शराब छोड़ना चाहते हैं या फिर आप किसी की शराब की लत को छुड़वाना चाहते हैं तो आपके लिए इस टैबलेट के बारे में जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मात्र ये सात रुपये से लेकर आठ रुपये की एक टैबलेट आती है। तो इस टैबलेट के बारे में हम बात करेंगे कि ये कौन सी टैबलेट है और कितने रुपए की आपको ये टैबलेट मिलती है और क्या नाम से ये टैबलेट आती है। यानी कि अगर आप किसी मेडिकल स्टोर पर जाते हैं तो आपको ये किस नाम से टैबलेट मिलती है और साथ ही इस टैबलेट को कैसे इस्तेमाल करना होता है इसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो का पार्ट यही है कि आपको इस टैबलेट को किस तरीके से इस्तेमाल करना है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके कि जो व्यक्ति है जिसकी हम शराब का सेवन करता है, जिसकी हम शराब को छुड़वाना चाहते हैं, उसको हम किस तरीके से इस टैबलेट को दें जिससे कि उसे पता ना चल सके कि आप उसको शराब छोड़ने की दवा दे रहे हैं। और ये टैबलेट कैसे काम करती है इसके बारे में भी हम बात करेंगे और इस टैबलेट से हमें क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं ये सारी जानकारी इस वीडियो में क्लियर करेंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और मेडिसिन से संबंधित वीडियोस देखने के लिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, cronodol नाम से ये टैबलेट आती है। नोबिता कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है। इस टैबलेट के अंदर एक सिंगल ड्रग होता है disulfiram 500 सौ mg पर टैबलेट के हिसाब से। एक टैबलेट की स्ट्रिप आती है जो कि चार टैबलेट होती हैं एक स्ट्रिप में। यहाँ पर हम इसके प्राइस रेंज की बात करें तो आपको तीस रुपये में चार टैबलेट मिल जाती हैं, यानी कि सात रुपये से आठ रुपये की एक टैबलेट आपको पड़ जाती है। अब यहाँ पर हम इसके डोज़ के बारे में बात करेंगे तो इस टैबलेट को हमें कैसे इस्तेमाल करना है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट यही था हमारी वीडियो का। मान के चलिए कोई व्यक्ति है जो खुद से शराब को छोड़ना चाहता है तो वो खुद से इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकता है। अगर आप किसी की शराब को छुड़वाना चाहते हैं और उसको बिना बताए आप ये उसको टैबलेट देना चाहते हैं तो आप उसको किस तरीके से ये टैबलेट दे सकते हैं। सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न आपका यही रहता है कि उसको खाने में मिलाकर दिया जाए या फिर चाय कॉफ़ी वगैरह इन सब में मिलाकर दे सकते हैं या फिर नहीं, तो आपको इस बारे में भी जानकारी होना ज़रूरी है। इस टैबलेट का जो डोज है वो सुबह शाम ढाई सौ एम जी खाना खाने के बाद दिया जाता है, लेकिन ये जो टैबलेट है वो 500 सौ एम जी की स्ट्रेंथ में है, तो आपको इसको दिन में एक बार ही देना है। खाने में मिलाकर दे सकते हैं या फिर आप किसी सॉफ्ट ड्रिंक है जैसे कि चाय, कॉफ़ी या फिर कोल्ड ड्रिंक, इसमें भी पीस कर मिलाकर दे सकते हैं। सबसे पहले आपको टैबलेट को अच्छे से क्रश करना है, पीस लेना है फिर उसको खाने में या फिर चाय, कॉफ़ी, सॉफ्ट ड्रिंक किसी भी चीज़ में खाने पीने की जो भी चीज़ें आती हैं आप उनमें मिक्स कर कर दे सकते हैं। इस तरह से जो है इस टैबलेट को दिया जाता है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि ये टैबलेट जो हमारे शरीर के अंदर किस तरह से काम करती है। जो व्यक्ति शराब पीता है और साथ ही इस टैबलेट का इस्तेमाल करता है तो ये टैबलेट जो शरीर के अंदर क्या रिएक्शंस करती है जिससे कि उसकी शराब की लत छूट जाती है। जब कोई व्यक्ति शराब का सेवन करता है और साथ ही cronodol tablet का भी सेवन करता है तो ये दोनों चीज़ें जब शरीर के अंदर मिक्स होती हैं तो इनमें कुछ केमिकल रिएक्शंस होते हैं हमारे शरीर के अंदर, जिस कारण से उस व्यक्ति को घबराहट होने लगती है, उल्टियाँ आने लगती हैं, बेचैनी होती है, पूरे शरीर में पसीना आता है, शरीर में खुजली होने लगती है या फिर उसका चेहरा लाल हो जाता है, आंखें लाल हो जाती हैं। तो आपको इन सभी प्रॉब्लम्स से आपको घबराना नहीं है। ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो एक से दो घंटे के लिए होती हैं, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली ठीक हो जाती हैं, व्यक्ति नॉर्मल हो जाता है। ये प्रॉब्लम्स होती ही इसलिए हैं ताकि क्यों जो शराब पीने वाला व्यक्ति है उसकी जो मानसिकता है शराब पीने के प्रति वो यहाँ पर बदल जाए। जब जब ये सब चीज़ें उस व्यक्ति के साथ बार बार होती हैं तो उसको घबराहट होना, बेचैनी होना, उल्टी आना, जैसे ही वो शराब का सेवन करता है उसको ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं, तब उसकी जो मानसिकता है वो शराब पीने के प्रति वो यहाँ पर धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है और जिससे वो व्यक्ति है वो शराब पीना धीरे धीरे छोड़ देता है, बंद कर देता है। इस तरीके से ये cronodol tablet हमारे शरीर के अंदर काम करती है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि अगर कोई इस टैबलेट का ओवरडोज़ लिया जाए या फिर इस टैबलेट की एक्सपायरी डेट के बाद इस टैबलेट का उपयोग किया जाए तो आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं, जैसे कि आपका सिर दर्द होना या फिर आपको घबराहट महसूस होना, थकावट महसूस होना या फिर आपके मुंह का स्वाद चेंज हो जाना। ये कुछ चीज़ें हैं जो को जो कि आपको साइड इफ़ेक्ट के तौर पर देखने के लिए मिल सकती हैं अगर आप इस टैबलेट का ओवरडोज़ करते हैं या फिर एक्सपायरी डेट के बाद आप इस टैबलेट का उपयोग करते हैं। ये जो टैबलेट थी शराब की लत को छोड़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और सभी डॉक्टर इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन आपको इस टैबलेट का इस्तेमाल खुद से नहीं करना है। आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। यहाँ पर जो भी जानकारी थी इस टैबलेट से संबंधित वो यहाँ पर हमने क्लियर की, और अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई ज़रूर दिया जाएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और मेडिसिन से संबंधित वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।